Hi everyone, welcome back to our channel और आज तक के वीडियोस में हमने जाना कि बच्चों को दूसरे बच्चों की तारिफ करना सिखाना है दोस्तों की रिस्पेक्ट करना सिखाना है सब के साथ प्यार से खेलना सिखाना है सब को अपना समझना सिखाना है बट आज का चो टोपिक है वो जितना सेंसिटिव है उतना ही इंपोर्टेंट भी जैसा कि आप सबको पता है कि इस चैनल पे मैं अपना पास्नल एक्सपी ने शेर करती हूँ बच्चों की लाइफ में आने वाली प्रैक्टिकल सिटेशन से रिलेटेड तो आज का चो वीडियो से पूरा देखना ध्यान से सुनना उसके पहले कॉमेंट मत करना थ्क है तो वीडियो स्टार्ट करते हैं हम सब पेरेंट्स अपने बच्चों को एक अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं जिसके लिए मुनें बहुत अच्छे अच्छी बातें सिखाते हैं, जो कि सिखाने भी चाहिए, लेकिन साथ ही हमें उन्हें थोड़ी tricky बातें भी सिखाने पड़ेगी, जो कि उनके अच्छे के लिए ही होगी, इसके लिए सबसे पहले बच्चों को लोगों को पहचानना कि कुण कैसा है किस का नेचर किस टाइप का है इसके लिए बच्चों को अलग अलग तरह से एक्जामपल दे सकते हैं कि जैसे मालोग किसी बच्चे ने आपको कभी कभार एकाद मार दिया उसका नेचर वैसा नहीं है लेकिन कभी कभी गुस्सा आ गया लड़ाई हो गई उसन पियार से दुबारा आराम से खेल सकते हों बट कभी कभी कुछ बचो का नेचर जादा मार पीट वाला सकती ही इसमें उनकी भी गर्टी नहीं होती क्योंकि बच्चों को तो हर स्टेप पे गाइडेंस की जरुत होती है बट हम हमारे बच्चों को ऐसे बच्चों को पहचानना भी सिखा है क्योंकि जब मार पीट ना करने वाला दूर मार्पीट करने वाले बच्चे से मिलेगा उसके साथ खेलेगा तो उसे बहुत जादा प्राइघ मरिषया क्योंकि वो टाइम टाइम पे उसे मारता रहेगा और वो अंदर अंदर दुखी होता रहेगा अंदर अंदर बुसा क्रेट होता रहेगा या हो सकता है कभी कभी बच्चों को समझ में नहीं आता लेकिन हैवी feel होता रहता है और अगर कभी बच्चे ने हमें बताना चाहा कि ममा वो ऐसे करता है और हमने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया हम बिजी थे किसी भी दीजन से या हमने बोल दिया कि खेल में तो सब चलता है कोई बात नहीं तो ऐसे में तो बच्चा बिल्कुल helpless feel करेगा क्योंकि कि अगर हम ही उसका साथ नहीं देंगे तो वो कहां जाएगा या कभी यह भी हो सकता है कि हम उसका साथ देने के लिए उसे बात करने लिए तयार थे लेकिन बच्चा बता नहीं पाया you know most of the time तो बच्चे भूल जाते हैं यह सब बता ना ऐसे में हमारी बहुत बड़ी जिम नहीं है हम कब तक उनके साथ रहेंगे कहां कहां उनके साथ रहेंगे नहीं रह सकते ना बलकि अभी भी जब स्कूल जाते हैं दोस्तों के साथ पार्क ले खेलते हैं तो अकली ही तो रहते हैं ऐसे में धीरे धीरे उन्हें जीवन से संबंदित इस तरह की बाते सिखाते रह करना चाहिए अब मार लीजी हमारा बच्छा अच्छा बच्चा यहम सामने नहीं है चाटा मार दिया छेल रहे हैं नहीं करता है और उसे मजा आता ही मारने में और हमने यह फायदा हुआ यह नुकसान ऐसे तो वह अंदर अंदर depressed feel करता रहेगा उसका confidence हिलने लगेगा और वह अपने आपको कमजोर समझने लगेगा क्योंकि कोई भी आके उसे पीट के चला जाता है और वह पीटता रहता हैं क्योंकि वह अच्छा है और यह जो मारपेट करने वाले बच्चे होते यह बहुत Smart होते हैं यह parents के सामने नहीं मारते हैं जैसे ही देखा कि कोई नहीं है चाटा मार दिया और विचारा वो बच्चा जो सीधा साधा अच्छा बच्चा है वो रोके रह जाता है यहां हमें जरूरत है बच्चे को दूसरे बच्चों को पहचाना सिखाने की ऐसे नहीं कोई भी आया पीट के चला जाए यहां यह वाली अच्छा है काम नहीं आएगी यहां काम आएगी स्मार्टनेस वाली अच्छा ही means बच्चों को समझाए कि कोई बच्चा आपको बार बार मारता है तो आपको पता चल गया कि उसका नेचर ऐसा है तो सबसे पहले तो अलर्ट रहो उससे बच के रहो, थोड़ा दूरी बना के रहो इसमें कोई बुराय नहीं है और अगर फिर भी कभी वो आपको मारता है तो आप भी वैसा ही कर सकते हो तो हमें उन्हें ये विश्वास दिलाना है क्योंकि कभी-कभी बच्चों को लगता है कि ममा पपा डाटेंगे, वो नहीं डाटेंगे लेकिन उन्हें लगता है इसलिए वो नहीं बता पाते तो हमें उन्हें ये बताना है कि आप ऐसा कर सकते हो क्योंकि हम अपने बच्चों को वैलियू सिखा सकते हैं, संसकार सिखा सकते हैं लेकिन दूसरे बच्चों को तो नहीं सिखा सकते हैं तो ये हमारी parents की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हम बच्चों को safe रहना सिखा है, एक हम उने protect करें, दूसरा है वो खुद अपने आपको safe रख पाए, कौन सा ज़्यादा बैडर है, खुद खुद को safe रख रख ला, इसके लिए बच्चों को ये भी सिखाए, कि अगर कोई बच्चा ज़्यादा परहशान करता है, मारता पीड़ता है, तो कोशिश करो कि ऐसे बच्चों से दूर रहो, तो अच्छा है दूरी बना करें प्लस उन्हें ये भी सिखाएं कि ऐसे बच्चों के साथ अकेले नहीं खेलते हैं कोशिश करो कि मम्मा पपा साथ हो या किसे बड़े की देख रहे कि में खेलो ताकि फाल तुम्हें मारना पड़े वरना मारने के बाद बच्चों को अंदर से बहुत गुस्सा आता है वो अंदर से बहुत जादा सैड फिल करते हैं लेकिन फिर कुछ कर नहीं सकते हैं बच्चा रोता रहता है और हमें भी बुरा लगता है तो ऐसे बच्चों के साथ अपने बच्चे को अकेला ना छोड़े हैं नेक्स बाद जो में बच्चों को सिखान पड़ेगा आयनो यह थोड़ा मुश्किल होता है इस तरह की बाते सिखाना बड़ा अजीव लगता है और हो सकता है आपने से कुछ पैरेंट्स मेरे साथ अगरी ना भी करें बट यहीं पैरेंटिंग है हमें बच्चों को हर तरह की सिख्षा देनी होगी उन्हें मजबूत बनाना होगा उन्हें अंदर से अच्छाए की तरफ भी बढ़ाना है लेकिन साथ ही साथ बाहर की दुनिया के साथ डील करना भी सिखाना है अगर हम उन्हें यह सब नहीं सिखांगे तो हम बहुत बड़ी गल्ति कर रहे हैं पिर मुनें अधूरी सिख्षा दे रहे हैं क्यो और बात जो हमें बच्चों को time time पर कहते हैं चाहिए कि बच्चा मैं आपके साथ हूँ उन्हें ये तो सिखाया है कि अच्छे से खेलना है सबके साथ प्यार से रहना है लेकिन साथ ही ये भी बता के रखें कि अगर कोई बच्चा आपको बिनावाद परिशान करता है तो प्र Rivera कि कई बार बच्चों को लगता है कि मवा पापा डाटेंगे हम नहीं डाटेंगे लेकि लेकिन लगता है कि और ये अपनी हर तरह की बात सा शेयर नहीं कर पाते हैं तो बातचीत करते कि आजकर इसको क्या हो गया है यह गुस्सा करता है जीत करता है तो बात्चीत करते रहें बच्चों से टाइम टाकि वो हमें अपनी जिंदिकी से रिलेटेट हर तरह की प्रब्लम बता सके साथ ही बच्चों को एक और जरूरी बात सिखाए शुरू से ही कि जिस भी बच्चे आपको बिनाबात मारा है उसने आपको मारा आपने उसको मारा आपने डिफेंस कर लिया तो बाद में उस बच्चे के बारे में नेगेटिव नहीं सोचना है कि यह तो ऐसा ही है यह जगडा करता है ऐसे ही मारता है नहीं उसको दिल से अपना अच्छा दोस्त मानो खुद को तो बचा के रखो लेकिन दिल में प्यार हो ये टोपिक मेरे दिल के बहुत जादा करीब था इसलिए मैंने शेयर किया I know थोड़ा आजीब है या लोगों को लग सकता है कि ये भी बच्चों को सिखाने की चीज़ है बट मैंने देखा ऐसा बच्चों को जो पिटते रहते हैं लेकिन वो अपने फेरेंस को नहीं बता पाते हैं फॉर सम रीजन या बताना भूल जाते हैं लेकिन कहीं निके वो खुद अंदर से दब्बू टाइब बन जाते हैं I hope आप समझ पा रहे हूं मैं क्या कहना चाहा रही हूं तो आप मुझे इस बारे में अपनी गाए जरूर बताना भले आप लाइक मत करना शेर मत करना चैनल को सब्सक्राइब भी मत करना बट इस बारे में आप क्या सोचते हैं यह मुझे जरूर बताना मुझे इंतजार रहेगा आपके कॉमेंट्स का मिलते किसे नए वीडियो में तब तक के लिए बाए